Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of News Simplified. तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे Panchayati Raj System से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातों को और साथ ही साथ समझेंगे why is autonomy eroding at local level. तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं आखिर Panchayati Raj System न्यूज़ में क्यों है। देखिए, Recently तेलंगाना स्टेट से एक न्यूज़ आई थी जिसमें कहा गया है कि जो तेलंगाना स्टेट का एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है जयशंकर भूपालपल्ली, उस डिस्ट्रिक्ट में एक उप सरपंच ने सुसाइड कर लिया है और उसके सुसाइड करने के पीछे जो मीडिया रिपोर्ट्स में कारण बताए गए हैं वो बताए गए हैं कि इस उप सरपंच पे बहुत ज़्यादा डेप्ट था, बहुत सारा इसके ऊपर लोन था और जो रीज़न बताए गए हैं लोन लेने के वो ऐसा नहीं था कि उसने पर्सनल रीज़न से लोन ले रखा था। रिपोर्ट्स में कहा गया है कि जितने भी इसने लोन ले रखे थे वो जितने विलेज में डेवलपमेंट वर्क वगैरह होते हैं उसे कंप्लीट करने के लिए ले रखा था। मीन्स जो उप सरपंच था उसका ये मानना था कि जैसे ही स्टेट गवर्नमेंट जो बिल पेमेंट सिस्टम होती है उसमें जिसमें गवर्नमेंट बिल रिलीज करती है, जैसे ही वो रिलीज करेगी उसे वो लोन को वापस कर देगा। बट एक्चुअली हुआ क्या कि स्टेट गवर्नमेंट के जो बिल पेमेंट सिस्टम है उसमें डिले के कारण इस उप सरपंच को सुसाइड करना पड़ा है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये हो जाता है समझना कि आखिर ये Panchayati Raj System होता क्या है और इसकी ऑटोनॉमी धीरे धीरे क्यों खत्म हो रही है, जिसकी हम बात कर रहे हैं ना कि आज ऑटोनॉमी इसकी धीरे धीरे खत्म हो रही है, कैसे खत्म हो रही है, उन सारी बातों को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। First of all Panchayati Raj system को जरा ब्रीफ में डिस्कस करते हैं। देखिए, अगर Panchayati Raj System की बात करते हैं तो बेसिकली Panchayati Raj System को रेफर किया जाता है as a local self governance के तौर पर। मीन्स एक ऐसा system where local take decision for their own governance and development through their representative और डायरेक्ट पार्टिसिपेशन। मीन्स एक ऐसा सिस्टम जहां पर आप डायरेक्ट और अपने रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू डिसीजन में पार्टिसिपेट करते हैं और local level पे गवर्नेंस का पार्ट बनते हैं। तो और सारे डिसीजन जितने भी होते हैं यहाँ पर लिए जाते हैं। तो ऐसे में हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये हो जाता है समझना कि आखिर ये इंडिया में जो Panchayati Raj System है इसे कब इस्टेब्लिश किया गया था, कैसे इस्टेब्लिश किया गया था। देखिए, अगर लेमन टर्म में समझें तो ये जो Panchayati Raj System है इंडिया में उसे seventy third constitutional amendment act nineteen ninety two के थ्रू इस्टेब्लिश किया गया था। इसके थ्रू नेशन में जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है उसे इस्टेब्लिश किया गया था। यहाँ पर कभी-कभी कन्फ्यूजन ये हो जाता है कि सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट क्या है या सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट क्या है, तो इसको भी जरा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, अगर सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट की बात करते हैं तो बेसिकली इसमें सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू Panchayati Raj System में जो रूरल इंडिया है वहाँ पर पीआरआई को फॉर्म किया गया था। जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन होते हैं यहाँ पर रूरल इंडिया में इस्टेब्लिश किया गया था। मीन्स जो ग्राम पंचायत होता है उसकी हम बात कर रहे हैं। अदर हैंड अगर हम बात करें तो ये जो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट है उसके थ्रू जितने भी म्यूनसिपालिटी सिस्टम होती है जो अर्बन इंडिया में होता है उसे इस्टेब्लिश किया गया था। तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। जैसे हम Panchayati Raj System की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम seventy third amendment constitutional amendment है उसे समझेंगे। तो अब जरा बात करते हैं कि ये जो Panchayati Raj System है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, गवर्नमेंट इसे क्यों लेकर आई थी।
देखिए, अगर बात करें मेन ऑब्जेक्टिव की, तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव था कि जो ग्रास रूट है वहाँ पर जो हमारी डेमोक्रेसी है उसे स्ट्रेंथन करना और साथ ही साथ जो गवर्नेंस है उसे डिसेंट्रलाइज करना, ताकि निचले निचले स्तर पर क्या हो, यहाँ पर ग्रास रूट लेवल पे हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर भी जो गवर्नेंस सिस्टम है उसे लोग फील कर सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सके, वहाँ पे पार्ट बन सके, मीन्स डिसीजन मेकिंग में आ सके और लोग अपनी बातों को सामने रख सके। मीन्स सबको ये लगना चाहिए कि वो डेमोक्रेसी का पार्ट है और ये जो हमारी डेमोक्रेसी चल रही है वो डिसेंट्रलाइज हो सके। अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो बेसिकली देखिए जो Panchayati Raj System होता है उसका स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप का होता है कि ग्राम लेवल पे जो विलेज लेवल होती है वहाँ पे ग्राम पंचायत होता है, ब्लॉक लेवल पे क्या होता है जो पंचायत समिति वगैरह होती हैं और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जिला परिषद होता है। तो ये इस तरह का बेसिक स्ट्रक्चर होता है। बहुत बार हम ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं इसे। तो अब जरा ये समझते हैं कि ये इसकी जो ऑटोनॉमी है, why its autonomy eroding at local level, इसकी ऑटोनॉमी क्यों खत्म हो रही है, उसे जरा एक एक करके कुछ डायमेंशन में कुछ पॉइंट से डिस्कस करते हैं। देखिए, सिंस we already discuss की ये जो सिस्टम है वो लोकल सेल्फ गवर्नेंस को रेफर करता है, मीन्स Panchayati Raj इंस्टीट्यूशन के थ्रू लोग क्या करते हैं, डेवलपमेंट प्रोग्राम में इंप्लीमेंट करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, वहाँ पर जाकर अपनी बातें रखते हैं और वहाँ पर उसके पार्ट बनते हैं। बट सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि किसी भी डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होता है, ये होता है फंड। बिना फंड के कोई भी आप कितना भी प्लान बना लीजिए, बट क्या होगा, उसके इंप्लीमेंटेशन के लिए फंड की ज़रूरत होगी। और ये फंड मिलता कहाँ से है? अगर हम पंचायत लेवल के एग्जाम्पल से बात करते हैं कि पंचायत के फंड के सोर्स क्या-क्या होते हैं, तो उसको अगर हम ब्रॉडली समझें तो ब्रॉडली पंचायत है three main sources of fund. Three main source होते हैं फंड के, कौन-कौन से होते हैं जरा इसको समझते हैं। फर्स्ट तो होता है कि जो, जो उनका खुद का रेवेन्यू रिसोर्स होता है, मीन्स जहाँ जस्ट लाइक अगर हम बात करते हैं कि पंचायत लेवल पे हम क्या देखते हैं कि टैक्स वगैरह लगाने की पावर होती है पंचायत के पास। अदर हैंड जो जितने भी कॉमन प्रॉपर्टी वगैरह रिसोर्सेज वगैरह होते हैं उससे जो रेवेन्यू जनरेट होता है उसके थ्रू ग्राम पंचायत रेवेन्यू जनरेट करती है। सेकेंड वन क्या होता है, जितने भी स्टेट गवर्नमेंट से या फिर जो सेंट्रल गवर्नमेंट से ग्रांट वगैरह मिलते हैं या फिर जो एड वगैरह मिलती है वो एक सोर्स होता है। थर्ड नंबर पे क्या होता है, जितने भी स्कीम बेस्ड होते हैं, स्कीम बेस्ड जितने भी फंड आते हैं वो होते हैं थर्ड ऑप्शन। मीन्स तीन लेवल पे उन्हें फंड प्राप्त होती है, मिलती है। फर्स्ट जैसा कि हमने बात किया कि देयर ओन फंड्स जो होते हैं, ओन सोर्स ऑफ रेवेन्यू होते हैं जो, ये बहुत ही लिमिटेड होते हैं। जैसा कि ऑलरेडी आप गांव में कभी भी देखिए, किसी भी विलेज में चले जाइए तो टैक्स किस लेवल पे, पंचायत लेवल पे लगता है, बहुत ही कम सोर्स होते हैं, ऐसा कोई लार्ज स्केल सोर्स नहीं होता। मीन्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा फंडिंग नहीं हो पा रही है। अदर हैंड ये जो दो पार्ट हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट से या सेंट्रल गवर्नमेंट से जो फंड्स वगैरह मिलते हैं या फिर जो स्कीम बेस्ड फंड होते हैं, यहाँ पर डिपेंडेंसी होती है इस Panchayati Raj System की किसके ऊपर, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के ऊपर, गवर्नमेंट सिस्टम के ऊपर। कैसे होता है जरा इसको भी समझते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ये जो फंड अलॉट होता है कहाँ से होगा, ये तो होगा गवर्नमेंट की तरफ से, और गवर्नमेंट के थ्रू किसके थ्रू होगा, जितने भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होंगे उसके थ्रू होते हैं। तो ऐसे में डिपेंडेंसी क्या होती है, फर्स्ट लेवल पे जितने भी आप ग्राम पंचायत समझिए, जो ग्राम प्रधान वगैरह है, सरपंच वगैरह है, वो कहाँ जाएंगे, ये जो बीडीओ होते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर होते हैं, उनके थ्रू जाना होता है। उसके बाद जो अपर ऑफिशियल्स होते हैं वहाँ पे जाना होता है। मीन्स जो फंडिंग होगी, जो फंड रिलीज होगी किसके थ्रू होगी, जितने भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं गवर्नमेंट के थ्रू होगी। मीन्स जिस हम ऑटोनॉमी की बात कर रहे हैं सिर्फ एक कहने की बात है, means enough to say only कहा जाता है ना, ये सिर्फ वैसा ही समझ लीजिए, क्योंकि फंड तो कहाँ से मिल रहा है, गवर्नमेंट ऑफिशियल के थ्रू, तो ऑटोनॉमी किस बात की हुई यहाँ पर। तो ये एक पॉइंट होती है। सेकेंड बात क्या होता है कि जितने भी, जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि यहाँ पर डिसीजन मेकिंग की हमने बात की कि डिसीजन मेकिंग के पार्टिसिपेट करते हैं, आप डिसीजन मेकिंग खुद करते हैं, तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है कि जितने भी आप समझिए कि गवर्नमेंट प्लान के जितने भी बेनिफिशियरी वगैरह कौन होंगे, वहाँ पर इंटरफेरेंस किसका होता है, स्टेट गवर्नमेंट का होता है फर्स्ट ऑफ ऑल। उसके बाद जितने पॉलिटिशियंस हों या फिर जितने ब्यूरोक्रेट्स वगैरह हों, उन सब का इंटरफेरेंस यहाँ पर होता है। वही डिसाइड करते हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फॉर्म में कि जो गवर्नमेंट प्लान जितने भी होते हैं पंचायत लेवल पर उसके बेनिफिशियरी कौन होंगे। तो ये भी एक आप कहने की बात है, ऑटोनॉमी कहने की है कि आप डिसाइड करते हो, बट यहाँ पर भी आपकी ऑटोनॉमी नहीं है। अदर एंड अगर हम बात करते हैं तो ये जो शैडो ऑफ ब्यूरोक्रेट्स की हम बात कर रहे हैं, इस डायमेंशन को अगर आप समझिए तो नेशन के बहुत सारे स्टेट में, बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जहाँ पर बहुत सारे जो ग्राम पंचायत एक्ट के थ्रू जितने भी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते हैं उन्हें इतना एम्पावर कर दिया गया है कि वो जब चाहें तब जितने भी जो पंचायत सरपंच वगैरह हैं उन्हें वो डिसमिस कर सकते हैं, मीन्स बर्खास्त कर सकते हैं। उसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी हैं, जैसे तेलंगाना की अगर हम बात कर रहे हैं तो तेलंगाना के विषय में न्यूज़ में डिस्कस भी किया गया है कि अप्रोक्स हंड्रेड से ज़्यादा जो सरपंच वगैरह है उन्हें वहाँ पर डिसमिस कर दिया गया है। मीन्स सिर्फ तेलंगाना की बात नहीं, स्टेट के बहुत सारे अदर स्टेट में भी ऐसा देखा गया है जहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर उन्हें इतना एम्पावर कर दिया गया है कि आप समझिए कि एक इलेक्टेड पर्सन जो ऑलरेडी इलेक्टेड है उन्हें भी वो डिसमिस कर देते हैं। ओवरऑल अगर हम बात करें तो जो पावर ऑफ इक्वल जितना भी इलेक्टेड ऑफिशियल्स हैं, जस्ट लाइक सरपंच की हमने बात की, उसे क्या करते हैं ये स्टेट गवर्नमेंट एंड जो ब्यूरोक्रेट्स वगैरह होते हैं उसे कर्टेल कर देते हैं। और जितने भी जो स्पिरिट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था, जिसके थ्रू सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट की हम बात कर रहे थे, उसके थ्रू जो स्टेब्लिश किया गया था Panchayati Raj System को, वो पूरी तरह से फुलफिल नहीं हो पा रहा है, मीन्स उसे ये डाइल्यूट कर दे रहे हैं। तो होप आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि Panchayati Raj System क्या है और इसकी ऑटोनॉमी धीरे धीरे स्टेट लेवल पर कैसे ख़त्म होती चली जा रही है, क्योंकि जितने भी इंटरफेरेंस की हम बात कर रहे हैं वो सारी चीज़ें डिपेंडेंसी हो जा रही है स्टेट गवर्नमेंट पे और ब्यूरोक्रेट्स पे। तो ऐसे में ये जो Panchayati Raj System के जितने भी इलेक्टेड ऑफिशियल्स हैं, जो ग्राम प्रधान हो गए, सरपंच वगैरह हो गए, वो एक्चुअल डिसीजन ले ही नहीं पाते हैं और डिपेंडेंसी उनकी वहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट पर हो जाती है। तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching.